हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टो प्लांटेरेंड लिवी आज मैं आपको स्पाइडर प्लांट को लगाने की प्रॉपर मेथड बताने जा रही हूं यह स्पाइडर प्लांट डिवाइड करके मैंने बड़े पॉट से निकाला है और यहां पर दिखिए इसकी रूटिंग आपको देख रही है तो जब भी हम इसको पॉटिंग करते हैं तो थोड़े दिनों बात कई बार यह प्लांट मर जाता है तो उसके रिजन्स क्या है और क्यों यह प्लांट मर जाता है इसके बारे में मैं आज आपको जानकारी दूंगी इसके लिए सबसे पहले चाहिए हमें वेल वाला pot कोई भी pot लीजिए वो clean रहना चाहिए और well drain होना चाहिए इसमें नीचे बहुत सारे holes है और मैं इसमें bricks नहीं डाल रही हूं मैंने सिर्फ कोयर डाला है तो इसकी वज़ा है यह well drain रहना चाहिए इसलिए कोयर का में इस्तेमाल कर रही और moisture भी hold करने वाली जो मिट्टी बनेगी वो moisture ज्यादा hold करेगी यह coconut कोयर की वज़े से तो यह पहला इसका point है spider plant जो हम लगाते ही उसको well drain pot होना ज़रूरी है उसके साथ साथ clean होना भी ज़रूर है यह plant ज्यादा तर fungus के वज़े से भी मरता है इसके roots में जल्दी fungus लग जाता है इसलिए यह fungus से प्लांट कई बार मरता है तो pot जब हम लेते हैं वह clean होना चाहिए चाहिए तो आप इसको अच्छी तर से hydrogen peroxide से भी clean करके ले सकते हो या फिर कोई भी sterilization से आप sterilize कर सकते हो अब हम इसमें जो मिट्टी डालने जा रहे है वह एक तो इसमें सेंड होनी चाहिए अच्छी तरह का कामपोस्ट होना चाहिए मैं इसका composition बताती हूं 30% garden soil 30% कोई भी कामपोस्ट मैंने आज यहां इसमें वर्मी कामपोस्ट डाला है और 30% कोई भी moisture hold करने वाला आप component डाल सकते हो जैसे कि राइस हस्क है या फिर कोको पीट है मैंने कोको पीट यूज किया है इसमें कोको प यह कोपीट यूज कर रहे तो थोड़ा आपको उसको sterlize करना पड़ेगा उसके बाद यूज कर सकते हो कई बार कई कोपीट की वज़ा से भी plant मरता है कोपीट में कई बार फंगस भी लग सकती है कोपीट की वज़ा से उस रिजन से plant मरता है और 10% ली है मैंने ऐसे composition में आपका plant बहुत अच्छी तरह से grow होगा इस plant को ज्यादा fertilizer की जरुरत नहीं होती साल में दो बार आप कर सकते हो अभी February में भी आप कर सकते हो spring season के पहले और यहाँ पर दिखिए यह black black अच्छी तरह से black हुआ जो compost दिख रहा है आपको तो compost इस तरह का चाहिए जो अच्छी तरह से decay हुआ ताकि decay हुआ जो compost होता है वो जल्दी nutrients release करता है मिट्टी में इसलिए वो decay हुआ यूज करना ज्यादा ज़रूरी होता है तो देखिए अब इतनी हमने मिट्टी डाली और इसमें हमें अब यह जो मिट्टी आनी चाहिए इसके उपर आप मिट्टी मत लीजिए यहां तक ही लीजिए क्योंकि इसके leaf के बीच में भी कई बार मिट्टी जाती है और soil वहां पे जाके पानी ज्यादा होके यह पानी प्लांट मर सकता है तो जब हम लगाते हैं तो roots अंदर जानी चाहिए और हम जो मिट्टी डाल रहे हैं उसमें सिर्फ इसके roots नीचे जाने चाहिए और बाकी का portion उपर रहना चाहिए इसका और अच्छी तरह से इसको आप दबा दीजिए और प्लांट को लगा दीजिए यह प्लांट कई बार fungus से भी मरता है तो आप फंजी सैड मिला दीजिए मैंने इसमें ट्राइकोडर्मा मिक्स किया है मिट्टी में ट्राइकोडर्मा का powder मैंने soil बनाते समय डाला था आपके पास कोई भी फंजी सैड हो तो आप वो डाल सकते हो उसका यूज कर सकते हो यह प्लांट शेड लविन प्लांट है आप शेडी एरिया में इसको रख दीजिए और इसकी जो 10-15 डेस के बाद आपको ग्रोध दिखेगी तब आपको इसको थोड़ा सा सेमी शेडी एर और भी 2-3 वराइटी जो पहुती सुंदर आती है ग्रीन शेड में एक आती है और वाइट पूरी तरह से ज्यादा वाइट पोर्शन उसमें ज्यादा होता है ऐसी भी वराइटी आती है आपको जो वराइटी पसंदे वो आप नरसरी से खरीच सकते हो और यह आसानी से आने हो अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो लाइक सेर सब्सक्राइब जरूर कीजिए